Aaj Hum bana rahe hain masala aalu, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और बनाने में बहुत ही आसान और घर में रखे सामानों से बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे हम फिर मिलते रहें। तेल गरम होने पे हम उसमें जीरा डालेंगे। जीरा तड़कने पे हम उसमें डालते हैं बारीक चॉप किए हुए प्याज। ये प्याज मैंने चॉपर से चॉप किए हैं। जब तक इसका कलर चेंज नहीं होता, हम इसे चलाते रहेंगे। अब इसमें हम डाल रहे हैं कुटी हुई हरी मिर्च और लहसुन। जब हमारे प्याज भुन जाएंगे, तब इसमें हम डालते हैं टमाटर। ये टमाटर मैंने चॉपर से चॉप किए हैं और बारीक चॉप किए हैं। यहाँ गैस की फ्लेम को मैंने तेज़ रखा हुआ है, जिससे टमाटर का पानी जल्दी सूख जाए। अब इसमें हम डालते हैं मसाले, जिसमें हल्दी, लाल मिर्च, नमक और धनिया पाउडर है। ये मसाला आप अपने स्वाद के हिसाब से कैसे भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम डाल रहे हैं कसूरी मेथी। हम इन्हें अच्छे से भून लेंगे। मसाला सिक जाने के बाद हम इसमें डालते हैं लंबी कटी हुई हरी मिर्च। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप ये ना डालें। अब इसमें हम डाले हैं गरम मसाला। अब इस मसाले को हम अच्छे से और भून लेंगे। ध्यान रहे, मसाले को हम ये चलाते हुए भुनेंगे तो ये और अच्छा सिकेगा। अब इसमें हम डालेंगे हमारे उबले हुए आलू। मसाले और आलू को हम मिक्स कर लेंगे और आलू में अच्छे से इस मसाले का स्वाद आए इसलिए हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा पानी। पानी डालने के बाद हम इसे पाँच से दस मिनट तक और चलाएंगे धीमी आंच पे। आप जब भी आलू उबालें तो आप उसके पानी में नमक डाल के उबालें, जिससे सब्जी में ये आलू हमें फीके ना लगे। लीजिए, हमारी आलू मसाला बनके तैयार है। अब इसमें हम डालते हैं एक चम्मच घी, जो इसके स्वाद को और बढ़ाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आगे हम नई नई रेसिपीज़ के साथ मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।